अगर हम लोग देश की राजनीति की बात करें और इसमें नवीन पटनायक साहब के बारे में बात ना करें, ये संभव ही नहीं है। और आप देखिए, एक लंबे समय से मुख्यमंत्री भी हैं, चीफ मिनिस्टर हैं उड़ीसा के, और एक अच्छे मुख्यमंत्री के रूप में इनकी पहचान है। इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे हैं। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे, इनके बारे में जानेंगे। एक बार पहले आप लोग उड़ीसा को देख लीजिए। देखिए, ये हमारा प्यारा भारत आपको दिखाई दे रहा है और यहाँ आप देखेंगे उड़ीसा है, भुवनेश्वर इसकी राजधानी, इसकी सीमा आप देखेंगे आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और पश्चिम बंगाल से लगती है। विधानसभा में एक सौ सैंतालीस सीटें हैं, राज्यसभा में 10 सीटें हैं, लोकसभा में 21 सीटें हैं। और इसके क्षेत्रफल की अगर एरिया की बात करें तो एक लाख पचपन हजार सात सौ सात वर्ग किलोमीटर में आपका उड़ीसा फैला हुआ है। तो नवीन पटनायक साहब का जन्म होता है 16 अक्टूबर 1946 को उड़ीसा के कटक में इनका जन्म होता है। इनके पिता का नाम बीजू पटनायक और बीजू पटनायक उड़ीसा के पूर्व मुख्यमंत्री और स्वतंत्रता स्वतंत्रता सेनानी थे। बीजू पटनायक की माता का नाम, ये आप देखेंगे कि इनकी माँ का नाम क्या, ज्ञान पटनायक, और नवीन पटनायक के भाई का नाम प्रेम पटनायक, और वह आप देखते हैं कि दिल्ली के प्रतिष्ठित उद्योगपति हैं। और नवीन पटनायक की बहन का नाम गीता मेहता है, वह एक प्रसिद्ध लेखिका है। और आपको बता दूं कि नवीन पटनायक साहब अविवाहित हैं। क्या है? अविवाहित हैं, इन्होंने शादी नहीं की हुई है। अगर हम लोग इनकी शिक्षा की बात करें तो नवीन पटनायक ने अपनी शुरुआती शिक्षा देहरादून के वेल्हम बॉयज स्कूल से ली है। इसके बाद नवीन पटनायक ने देहरादून के प्रतिष्ठित स्कूल दून स्कूल में पढ़ाई की है। और आप देखिए, नवीन पटनायक ने स्नातक की पढ़ाई दिल्ली विश्वविद्यालय के प्रतिष्ठित कॉलेज सेंट स्टीफन कॉलेज से पूरी की है। और इन यानी कि पढ़े लिखे हैं काफ़ी। और इनकी अगर हम लोग राजनीतिक सफर की बात करें, राजनीतिक यात्रा देखें तो नवीन पटनायक पेशे से एक लेखक हैं और नवीन पटनायक युवावस्था तक राजनीति से दूर ही रहे हैं। युवावस्था तक उनके जीवन का काफी समय उड़ीसा के बाहर ही बीता। हालांकि आप देखिए, 17 अप्रैल उन्नीस सौ संतानवे को नवीन पटनायक के पिता बीजू पटनायक की डेथ हो जाती है, मौत हो जाती है। और अपने पिता के निधन के बाद आप देखिए नवीन पटनायक ने राजनीति में कदम रखा और नवीन पटनायक ने अपने राजनीतिक सफर की शुरुआत 11वीं लोकसभा से की थी। और लोकसभा की बात करें तो आप देखते हैं कि टोटल लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी है, 543 है। और इसमें उड़ीसा में 21 लोकसभा सदस्य चुने जाते हैं। और अगर आपको लोकसभा सदस्य का चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई है और इनका चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। ठीक है, naveen patnaik ने जनता दल के टिकट पर अपने पिता की पारंपरिक सीट अस्का लोकसभा सीट से उपचुनाव लड़ा और चुनाव जीतकर लोकसभा भी पहुंचे। और ये चुनाव करवाता कौन है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग, एक संवैधानिक संस्था है। और संवैधानिक संस्था कहने का मतलब होता है कि संविधान के किसी अनुच्छेद में इसकी स्थापना की बात की गई है। और आप देखिए 25 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी। अनुच्छेद 324 में आप देखते हैं कि इसकी स्थापना की बात की गई। पहले मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर आपको चुनाव आयोग का देखने को मिलेगा। सांसद बनने के बाद naveen patnaik को इस्पात और खानों से संबंधित मंत्रालय, वाणिज्य संबंधी स्थायी समिति और संसद की ग्रंथालय समिति का सदस्य निर्वाचित किया गया। और आप देखते हैं कि करीब एक साल बाद जब naveen patnaik का जनता दल से मनमुटाव हुआ होने लगा तो आप देखिए naveen patnaik ने भारतीय जनता पार्टी के समर्थन से अपने पिता के नाम पर राजनीतिक पार्टी का गठन किया। उनका नाम रखा बीजू जनता दल। और इस तरह बीजू जनता दल उसी साल राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन की सहयोगी बन गई एनडीए की। और इसके बाद आप देखेंगे naveen patnaik ने उन्नीस सौ अंठानवे और साल उन्नीस सौ निन्यानवे के लोकसभा चुनाव में जीत हासिल करके लोकसभा भी पहुंचे। यही नहीं, naveen patnaik केंद्र की अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में मंत्री भी रहे। इस, इस बीच साल 2000, सन 2000 में उड़ीसा में हुए विधानसभा चुनाव में बीजू जनता दल और भाजपा ने मिलकर चुनाव लड़ा, जीत हासिल की। इसके बाद naveen patnaik ने अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार से इस्तीफा दिया और पहली बार उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर बनते हैं, क्या है, मंत्री, मुख्यमंत्री बनते हैं। इसके बाद आप देखिए साल 2004 में उड़ीसा में एक बार फिर से विधानसभा चुनाव होते हैं और इस चुनाव में भी बीजू जनता दल और भाजपा के गठबंधन को जनता का आशीर्वाद मिला, यानी कि बहुमत मिला और naveen patnaik एक बार फिर से उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर बनते हैं। इसके बाद साल 2009 के विधानसभा चुनाव में से पहले बीजू जनता दल और भाजपा का गठबंधन टूट जाता है और जिसके बाद naveen patnaik ने वामपंथी दलों के साथ अपनी पार्टी का गठन किया, गठबंधन किया और उनका यह फैसला सही साबित हुआ। जनता के आशीर्वाद से naveen patnaik लगातार तीसरी बार उड़ीसा के मुख्यमंत्री बने। फिर आप देखिए इसके बाद साल 2014 में एक बार फिर उड़ीसा में विधानसभा चुनाव हुए और इस बार पूरे देश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लहर भी थी। इसके बावजूद भी naveen patnaik ने अपने नेतृत्व में पार्टी को विधानसभा चुनाव में जीत भी दिलाई और चौथी बार उड़ीसा के मुख्यमंत्री बने। फिर आप देखते हैं साल 2019 में भी उड़ीसी, उड़ीसा की जनता ने naveen patnaik पर भरोसा जताया और चुनाव में उनकी पार्टी को बहुमत भी मिला और इसके साथ naveen patnaik लगातार पांचवी बार उड़ीसा के मुख्यमंत्री बने। तो एक लंबे समय आप देखिए मुख्यमंत्री के रूप में इन्होंने बिताया। आगे का राजनीतिक सफर इनका किस तरह से रहता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। इसके लिए मुझे लगता है कि यही रहता है कि आप लोग न्यूज़पेपर पढ़ते रहा करिएगा और आजकल तो आपके पास स्मार्टफोन है तो सबके बारे में आप लोग जानकारी लेते रहते हैं। इनकी किताबें भी इन्होंने लिखी है। naveen patnaik एक अच्छे नेता होने के साथ साथ एक लेखक भी है। naveen patnaik ने a second paradise, Indian country life 1500, ये आप देखिए पंद्रह सौ नब्बे उन्नीस सौ सैंतालीस, a desert kingdom, the people of Bikaner, garden of life and introduction to the healing plants of India जैसी किताबें भी लिखे इन्होंने। और आप देखेंगे इनसे जुड़े हुए कुछ विवाद हैं, इन विवादों को भी देख लीजिए। उनके लंबे समय से विश्वास पात्र और बीजद सदस्य रहे विजयंत पांडा ने यह दावा करते हुए पार्टी छोड़ दिया कि नवीन पटनायक वह नहीं रहे जो पहले हुआ करते थे। आजकल भ्रष्टाचार और अपराध बढ़ रहे हैं और मुख्यमंत्री जी इस पर अंकुश लगाने के बजाय बढ़ावा दे रहे हैं। नवीन पटनायक के मुताबिक सीट बंटवारे की बातचीत नहीं चली, इसलिए वह भाजपा गठबंधन से बाहर हो गए थे। और उन्होंने नरेंद्र मोदी के खिलाफ बोलते हुए कहा कि प्रधानमंत्री अपने वादों को पूरा करने में विफल रहे हैं। उन्होंने एन एस एस ओ की एक लीक रिपोर्ट को लेकर भाजपा सरकार पर निशाना साधा, जिसमें दिखाया गया कि बेरोजगारी 45 साल के उच्चतम स्तर पर है। 2012 में आप देखिए केंद्रीय मंत्री श्रीकांत जैना ने उन पर दो लाख पचास हजार करोड़ रुपए के लोहे अयस्क के अवैध खनन की अनुमति देने का आरोप भी लगाया था, भ्रष्टाचार का। तो इस तरह से आप देखेंगे कि ये कहानी है नवीन पटनायक साहब की। और किसी के बारे में जानने की दिलचस्पी हो तो आप लोग उसका नाम नीचे बता सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे।